पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। नमः श्रीशङ्करानन्द गुरुपादाम्बुजन्मने सविलासमहामोह ग्राहग्रासैककर्मणे। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। कहाँ से चलेगा मैं?
सौ हंड्रेड
हम्म? अच्छा। योगानंद प्रकरण के कौन सा श्लोक कह रहे हो?
हंड्रेड
हंड्रेड। अच्छा। हम्म। हंड्रेड होगा कि हो गया?
होगा।
हो गया हो गया।
हाँ हो गया।
भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा कि ब्रह्मानंद सुख होता है, नहीं?
जी।
हाँ जिसमें कोई द्वैत ना हो और निद्रा भी ना हो, उसमें जो आनंद प्राप्त होता है कैसा है?
ब्रह्मांड।
ब्रह्मानंद हो। निर्विकल्प समाधि काल में निद्रा होती है?
नहीं होती।
निद्रा नहीं होती, चित्त का लय नहीं होता है कारण में।
जी।
सुषुप्ति में तो चित्त का लय होता है, समाधि काल में चित्त का लय नहीं होता है।
नहीं होता।
समाधि काल में जो चित्त का लय हो जाए तब लुढ़क जाओगे, है कि नहीं?
वृत्ति हटेगा
हाँ, लेकिन शरीर तो नहीं गिरता है, नहीं लटा हुआ रहता है, है कि नहीं?
जी।
हम्म, ऐसा कहा। तो ये विचार हो गया सौ नंबर का।
उसके बाद देखो भगवान, तत्र के ही श्लोकैर उक्तवान इति आशंक्य। किन श्लोकों के द्वारा भगवान श्री कृष्ण ने कहा अर्जुन को, वो तो बतलाना चाहिए ना, क्योंकि प्रमाण को, मूल प्रमाण को जानने की बड़ी रुचि होती है।
जी।
साधक हो तो, साधक हो तो कुतर्क नहीं करता है, ये कैसे होगा, क्यों ऐसा होगा। हाँ बोलते कि इसमें प्रमाण क्या है वो पूछता है। इसमें जानने की इच्छा रखता है ना, जो जानने की इच्छा नहीं करता है कहाँ ऐसा होगा, ऐसा नहीं हो सकता है, लोग बोलते हैं ना।
प्रमाण जी।
<laughs> ठीक है, इसलिए बोलते हैं कई ही श्लोके, किन श्लोकों के द्वारा भगवान ने अर्जुन को कहा, इति आशंक्य, ऐसी आशंका होकर होने पर तान श्लोकान, उन श्लोकों को, गीता में जो श्लोक कहा गए कहे गए हैं षष्ठ अध्याय में, उस श्लोकों को पढ़ते हैं। पठते, कौन पढ़ रहे हैं अभी मालूम है?
जो आचार्य
स्वामी भारती तीर्थ महाराज पढ़ रहे हैं। लेकिन जो पाठ जो होता है दो प्रकार का होता है। एक तो कह दिया अर्थक्रम और एक होता है पाठक्रम। जैसा जिस क्रम से पढ़ा गया है, कहा गया, उसी क्रम से यदि पाठ करोगे तुम, वो होगा पाठक्रम। लेकिन अर्थ के अनुसार करोगे पाठ, उसको क्या बोलेंगे? अर्थक्रम।
अर्थक्रम।
हाँ ठीक है, इसलिए पाठक्रमात अर्थक्रमो बलियान, दो प्रकार क्रम कह दिया। क्रम से जो कहना है वो दो प्रकार का होता है, है कि नहीं? किसी महापुरुष ने कहा, जैसा कहा बस उसी प्रकार अनुवाद करोगे पूरा, आगे पीछे ना करके, उसको क्या बोलते हैं कि पाठक्रम कहेंगे।
वैसे ही पाठक्रम।
लेकिन कभी कभी आगे पीछे करके ये बोलना पड़ता है अर्थ के अनुसार, उसको क्या बोलते हैं?
पाठ
अर्थक्रम। एक हो गया पाठक्रम, एक हो गया हाँ जो कहेंगे उसका व्यतिक्रम ना करके, जैसा कि ऐसा, उसको बोलते हैं पाठक्रम।
अर्थक्रम।
और अर्थ के अनुसार कहेंगे तो उसको क्या बोलेंगे?
अर्थक्रम।
अर्थक्रम। ठीक है, तो पाठक्रमात अर्थक्रम बलियान, ये मीमांसा में आया, पूर्व मीमांसा में आया। दृष्टांत देते हैं वैदिक दृष्टांत, जैसे कह दिया यवागुम जुहोती, अग्निहोत्रम जुहोती, अग्निहोत्रम जुहोती, अग्निहोत्र जाग करे, ये पहला मंत्र आ गया। उसके बाद यवागुम पचती, यवागु हलवा लपसी, उसको पकाए। तो हवन जो करोगे ना, जाग जो करेगा, जाग तो द्रव्य से करेगा ना, बिना द्रव्य से तो होगा नहीं। बिना द्रव्य से कर तो उपासना है वो, है कि और ये तो कर, कर्मा है ये, है कि नहीं? बिना द्रव्य से जाग होगा?
नहीं
नहीं होगा। समझे कि नहीं? इसलिए अग्निहोत्र जाग पहले करेगा कि हलवा पहले पकाएगा?
पहले हलवा पकाएगा।
हलवा पकाएगा तब तो होगा, लेकिन ऐसा तो कहा नहीं।
जी।
क्या कहा? अग्निहोत्रम जो होती है कि नहीं? फिर यवागुम पचती। यद्यपि अग्निहोत्र जाग पहले कहा गया है ना, और यवागु का पचन बाद में कहा गया, फिर भी पहले क्या करोगे? जाग करोगे कि हलवा पकाओगे?
हलवा पकाएँगे। हलवा पकाएँगे।
जै, जैसे कह दिया महात्मा को भोजन कराओ, फिर बाद में क्या कर दिया गुरुजी ने? भोजन बनाना। क्या बोल दिया?
भोजन बनाना।
पहले भोजन बनाओगे कि महा महात्मा को क्या करोगे?
पहले भोजन बनाएँगे।
हाँ, नहीं तो बोल दिया महात्मा को बुलाओ, फिर बाद में कह दिया भोजन बनाओ, क्या करोगे?
पहले भोजन बनाएँगे।
हाँ, लेकिन वो ऐसे भोला आदमी है तो क्या कर दे, महात्मा को बुला लिया, आइए महाराज बैठिए, अब क्या करा, भोजन बना रहा है। ऐसा हुआ?
नहीं हो
पहले भोजन बनाओगे कि महात्मा को पहले बुलाओगे?
पहले बनाएँगे।
पहले बनाओगे तब तो महात्मा को बुलाओगे।
जी।
<laughs> इसको कहते हैं क्या? अर्थक्रम। इस प्रकार भगवत गीता आप लोग सुनते हो तो उसमें क्या कह दिया? पहले गुरु की सेवा पहले करोगे कि पहले गुरु जी से अध्ययन करोगे?
पहले सेवा।
लेकिन ऐसा तो भगवान ने नहीं कहा। पहले क्या कह दिया देखो, तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्न सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनास्तत्वदर्शिना।
बड़ी बात।
भगवान ने क्या कहा? पहले पढ़ो बोला कि पहले सेवा करो बोला?
पहले पास जाओ प्रणाम।
तद्विधि प्रणिपातेन, प्रणिपात तो कर दोगे, फिर क्या कर पढ़ो बोल दिए।
जी।
परिप्रश्न मतलब क्या? पढ़ो, प्रश्न पूछो, पढ़ो और क्या।
जी।
फिर बाद में क्या कह दिया?
सेवा।
सेवा। इसलिए हम पहले सेवा नहीं करेंगे। क्यों? हमारे कन्हैया ने कहा है, है ना, बांके बिहारी जी ने कहा है, हैं? तो, तो बांके बिहारी के हो वहाँ के, पहले बांके बिहारी के मानोगे तो पहले क्या करोगे?
जी।
पहले सेवा करोगे कि पहले पढ़ोगे?
सेवा। सेवा। सेवा।
क्यों भाई ऑनलाइन वाले? <laughs> सेवा पहले की जाती है क्या?
जी। सेवा पहले की जाए।
हाँ, इंद्र जब गया प्रजापति जी के पास, कितने साल तक सेवा किया मालूम है? बत्तीस साल तक सेवा किया, तब जा कर के उनको पढ़ाए कौन? ब्रह्मा जी पढ़ाए।
प्रजापति।
हाँ, इसलिए उनको कितने साल सेवा करना पड़ा मालूम है? एक सौ एक साल तक सेवा करना पड़ा। कितना साल तक?
एक सौ एक।
आजकल एक साल कोई सेवा करते बहुत हो गया। <laughs> यावत जीवम त्रयो वंद्या वेदांत गुरु ईश्वर। इसलिए जीवन में तीन व्यक्ति विस्मरणीय नहीं है। तीन व्यक्ति कौन है? शास्त्र,
गुरु जी और भगवान भगवान
गुरु और कौन? ईश्वर। ये तीनों कभी भी विस्मरणीय नहीं है।
नहीं है।
हो गया?
ये
हम्म, ऐसा है। तो पहले सेवा करनी पड़ती है। इसको कहते हैं पाठक्रमात अर्थक्रमो बलियान। पाठक्रम की अपेक्षा से अर्थ का क्रम बलवान होता है।
होता है।
इस न्याय से ये अभी स्वामी विद्यारण्य मुनि महाराज, ये स्वामी भारती तीर्थ महाराज कह रहे हैं। ठीक है, चलो एक नंबर श्लोक देखो। शनैः शनैरुपरमेद, बोलो।
शनैः शनैरुपरमे
बुद्ध्या धृति गृहीतया
बुद्ध्या धृतिगृहीतया
आत्मसस्थं मनः कृत्वा
आत्मसस्थं मनः कृत्वा
न किञ्चिदपि चिन्तयेत्,
न किञ्चिदपि चिन्तयेत्।
न किञ्चिदपि चिन्तयेत्, अपि चिन्तयेत्।
न किञ्चिदपि चिन्तयेत्।
हम्म, बस। तो कहते हैं धीरे धीरे ये मन को क्या करो, संयमित करो, मन को आत्मा में लगाओ। ठीक है, एक साथ नहीं लग सकता है, धीरे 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 बोलते, शनैः शनैः मतलब धीरे धीरे। ठीक है ना। बोला बुद्धि से, बुद्धि से मनः आत्मसस्थम कृत्वा। देखो शनैः शनैः ही बुद्धिया, कैसी बुद्धि से? धृति गृहीतया बुद्धिया। ये धैर्य बहुत चाहिए, मन को संयम करना है, परमात्मा में लगाना है तो एक दो दिन का काम है ये, बहुत दीर्घ काल तक, और बहुत धैर्य चाहिए।
सही नहीं है।
क्या चाहिए?
बहुत धैर्य।
हाँ, हृदय का बल चाहिए, मनोबल चाहिए। इसलिए कहा ना, कश्चित धीरः प्रत्येकात्मानम इच्छत, बहुत धैर्य चाहिए। इसलिए धैर्य की परीक्षा इसलिए कराते हैं गुरु जी लोग, जाओ भिक्षा करो, जाओ कमंडल ले जाओ भिक्षा करो, ऐसे बोल देते हैं। बोले किसके लिए भिक्षा करोगे? गुरु जी के लिए करोगे अपने लिए करोगे?
गुरु जी के लिए।
हम्म?
गुरु जी के लिए।
गुरु जी के लिए पहले भिक्षा है, ऐसे कहते हैं। पहले सब परंपरा थी, उसे क्या होता है, धैर्य की परीक्षा होती है। क्या?
धैर्य की परीक्षा।
हाँ, इसलिए मंत्र दे दिया, कंठी माला दे दिया, मंत्र दे दिया, लेकिन जाओ भिक्षा करो, कोई गाली देगा तो चिंता नहीं, मंत्र का प्रयोग करना। क्या है?
मंत्र का प्रयोग करना।
मंत्र का प्रयोग करो, भगवान का नाम ले लो, क्योंकि जो गाली दे रहा है ना, तो उसके, उसके वाणी में भी तो परमात्मा बैठा है कि नहीं बैठा है?
हाँ इस चीज़ को ना भूलो, जाओ भिक्षा करो। ये परीक्षा पहले होती थी, आजकल करेंगे तो लोग भाग जाएंगे। अब भिक्षा करने के लिए साधु थोड़े बने हम लोग। <laughs> हम तो पढ़े लिखे साधु है, है कि नहीं? ये धृति है। धृति मतलब धैर्य। धृति से गृहीत, धृत्या गृहीता इति धृति गृहीता, मतलब है ना, धृता गृहीता, हाँ धृता गृहीता अनया, जिस बुद्धि के द्वारा धैर्य को ग्रहण किया गया, ऐसी बुद्धि को क्या बोलेंगे? धृति गृहीत। हो गया मतलब धैर्य युक्त बुद्धि, ये तात्पर्य हुआ। क्या है मतलब?
धैर्य युक्त
क्या होगा, कभी ना कभी हम तो अपने मन को संयम कर ही लेंगे, ये हो गया धैर्य।
जी
समझ में ना? हाँ। इसलिए धैर्य युक्त जो बुद्धि है, जैसे भगवती ने क्या कहा, जन्म लगे कोटि रगर हमारे, संभव बर तो न तो रहो कुमारी, कहे ना गोस्वामी जी।
जी
तो नारद जी परीक्षा लिए ना, भगवान बोले जाओ नारद जी की थोड़ी जो इनकी परीक्षा ले लो भगवती की, पार्वती की।
जी
तो बोले क्या कर रहे हो पार्वती जी? बोले मैं तपस्या कर रहा हूँ। किस लिए? बोले महादेव को प्राप्त करना। कब प्राप्त करोगे ये? बोले एक जन्म नहीं करोड़ों जन्म बीत जाए, महादेव को ही मुझे प्राप्त करना है। इसका नाम क्या होता है? धैर्य। मन को संयम हम कर ही लेंगे, संसार के प्रति पूर्ण वैराग्य को हम प्राप्त कर ही लेंगे, आज नहीं तो कल। इसका नाम क्या होता है?
धैर्य
धैर्य होता है, धैर्य होता है। समझ में ना? वो आ, कई जगह पर दृष्टांत देते हैं, जैसे पक्षी का दृष्टांत दिया। पक्षी है ना, और समुद्र के किनारे में जो जो पक्षी अंडे दे रखे थे, अंडे, और समुद्र का तरंग आकर बहा कर ले लिया, है ना। तो ले लिया तो वो पक्षी क्या सोच रही है, इस समुद्र को हम सुखा देंगे, ठीक है।
जी
तो इसलिए वो एक एक बिंदु लेकर के, एक एक कण लेकर के बाहर छोड़ रही है। किसको?
समुद्र
समुद्र के कण को। उस पक्षी को देखकर अब बाकी पक्षी भी लग गए, सब सब पक्षी समुदाय सब, ठीक है ना। नारद जी देख कर के आश्चर्यित रह गए, ये क्या कर रहे हैं। जाकर पूछे तो क्या कर रहे हो? बोले कि हम समुद्र को सुखा रहे हैं। बोले कब सूखेगा? अरे कभी ना कभी सूख जाएगा, कभी ना कभी सूख जाएगा।
सूख जाएगा।
<laughs> है तो नारद जी तो ये संत है ना, संत हृदय नवनीत समाना, कहे कि नहीं, बहुत कोमल होता है।
नवनीत समान।
गुरु की कृपा जल्दी हो जाती है, क्योंकि गुरु का हृदय है ना कैसा होता है, कोमल मतलब क्या होता है?
कोमल नवनीत नवनीत के समान।
हाँ, नवनीत से भी ज़्यादा है, नया मक्खन से भी ज़्यादा कह दिया, समझ में कि नहीं?
जी
वो भी उपमा छोटी पड़ जाएगी। क्यों? संत का हृदय बहुत नरम क्यों होता है?
संत का हृदय नरम क्यों होता है? उसमें मक्खन भरा है क्या?
नहीं।
हाँ, क्यों होता है नरम?
भगवान
क्योंकि उनमें कोई स्वार्थ नहीं है, है ना।
नहीं होता।
सर्वत्र अपने को ही देखता है संत। गुरु जो होता है ना, सर्वत्र अपनी आत्मा को ही देखता है, है कि नहीं?
जी।
उनमें किसी प्रकार का स्वार्थ नहीं है। वो उनको तो पूर्ण की प्राप्ति हो गई, अपूर्ण नहीं है, पूर्ण है, महापूर्ण हो गया ना। भोजन के समय क्या बोलते हैं?
महापूर्ण।
महापूर्ण हो गया वो। तो ऐसे संत महापुरुष तो महापूर्ण हो जाते हैं, है कि नहीं? इसलिए उनका हृदय बहुत कोमल, दूसरे के दुख को देख करके इसलिए गल जाता है, ये दुखों को दूर करना इसलिए चाहता है। आ गया। फिर नारद जी कहाँ चले गए? विष्णु लोक में चले गए। और गरुड़ को थोड़ा गुस्सा दिला दे, क्रोध दिला दे, क्या गरुड़ जी तुम यहाँ मजे में हो, और तुम्हारे जाति में हमें कितना दुख हो रहा है तुमको पता है? तो जाति का नाम लेते हैं ना, आदमी को क्रोध आ जाता है। क्या?
जाति का नाम लेके आदमी
हाँ, किसी को बोले मराठी बोल दो, किसी को गुजराती बोल दो, देखो उसके खिलाफ कुछ बोल दो, कैसे क्रोध आ जाता है।
जी।
इसमें <laughs> गरुड़ जी को जो क्रोध आ गया है ना, बोले कि कौन दुख दे रहा है हमारे जाति भाई को, हाँ और अभी उसको नष्ट कर दूंगा पूरे समाज को। अरे भगवान ने कहा कि चिंता न कर। <laughs> क्रोध है ना, क्रोध।
जी।
तो फिर गरुड़ आया फिर समुद्र के पास, बोले इसके अंडे को दो,
जी।
है ना। तो फिर जो समुद्र हाथ जोड़ कर अभी लाता हूँ। तो कहने का अभिप्राय क्या हुआ? इस प्रकार धैर्य यदि किसी का हो जाए तो कल्याण तो अवश्य होता है।
निश्चय।
उसी के ऊपर ईश्वरी कृपा है, उसी के ऊपर गुरु की कृपा है, उसी के ऊपर क्या है, शास्त्रिक आत्म कृपा तात्पर्य हुआ।
शास्त्र
धैर्ययुक्त बुद्धि में ही आत्मकृपा होगी ना, उसी के ऊपर सारी कृपा काम करेगी।
जी।
ठीक है, ये तात्पर्य है। धृति गृहीतया बुद्धिया शनै शनै उपरमेत, मतलब बुद्धि को बाहर से संसार से हटाए धीरे धीरे, ठीक है ना। हाँ, तो संसार के प्रति यदि वैराग्य हो गया तुम्हारा, पूर्ण वैराग्य समझ लिया, संसार का सुख तो अनित्य है, ये तो सुख का आभास है और सुख भी दुखों का हेतु है, है कि नहीं। तब जा कर के और मुमुक्षु भी हो, मोक्ष की प्राप्ति के लिए ही शरीर है, निद्रा के लिए सोने के लिए नहीं है। तो फिर उनके मन में निद्रा आएगी?
नहीं आएगी।
नहीं आती है। सुबह तुमको तीन बजे गाड़ी पकड़नी है, फ़्लाइट पकड़नी है, निद्रा नहीं आती है। अरे एक ही फ़्लाइट हो और जाना अवश्य हो, निद्रा आएगी?
नहीं आएगी।
<laughs> निद्रा नहीं आती है, ठीक है। आत्मसस्तम मना कृत्वा, ये मन को आत्मसंस्थ कर लेता है। आत्मनि संस्था यस्य, आत्मा में जिस हाँ, जिसकी संस्था नितराम स्थिति, सम्यक स्थिति। आत्मा में स्थिति क्या है? आत्मा का ही चिंतन करना, यही आत्मा में स्थिति है। क्योंकि मन का स्वभाव होता है ना, मन जिसका चिंतन करता है मन उसी में रह जाता है। बोले तुम्हारा मन कहाँ है, बोलते कि नहीं?
जी तुम्हारा मन कहाँ है?
क्या तुम्हारा मन कहाँ मतलब किसका चिंतन कर रहे हो? मन उसी में रहता है। जिसका चिंतन करता है मन, मन उसी में रहता है। समझे कि नहीं? ठीक है। इसलिए आत्मा में संस्था, आत्मा में रहना मतलब क्या? आत्मा का चिंतन करना, मतलब आत्मा का ही चिंतन करना, ये तात्पर्य है। ठीक है। यही आत्मस्थिति स्थिति, आत्मसस्थम, मन को आत्मा में लगा करके एक बार यदि मन लगा दिया तो उसी का ही चिंतन करो। अहमस्मि परब्रह्म, मेरा स्वरूप तो परब्रह्म है। समझ में आया? न किंचित भी चिंतन, और बाह्य विषय का चिंतन न करो। ये तो यही निध्यासन होगा। ठीक, ये कह रहे हैं। तो टीका में थोड़ी सी अयम अर्थ, ये भगवान के जो वाक्य है अर्जुन के प्रति, इसका ये अभिप्राय अर्थ है। धृति गृहीतया श्लोक में आया, हाँ ये देखो इसका अर्थ करते हैं।
है।
धैर्य युक्तया बुद्धिया, ये धैर्य कहाँ रहेगा? बुद्धि में रहता है।
नहीं।
इसलिए धैर्य युक्त, हाँ बुद्धि, धैर्य युक्तया, ये किसका अर्थ हुआ?
बुद्ध।
धृति गृहीतया। धैर्य बहुत होना चाहिए बुद्धि में, बिना धैर्य से नहीं होता है। हाँ ऐसा होता है, बहुत धैर्य चाहिए ना, है कि नहीं? हाँ बाकी लोग की बात छोड़ दीजिए, कोई के जो है महात्मा लोग भी जो फिर वापस चले जाते हैं घर। क्या और क्या, धैर्य नहीं तो वापस डर होता है ना, फिर फिर बूढ़ा वृद्धावस्था में कौन हमारी सेवा करेगा, बहुत डर होता हो, ये लोग वापस चले जाते हैं, है कि नहीं?
हाँ तुम लोग वापस
ये लोग कपड़ा भी त्याग कर देते कोई कोई।
अब एक अयोध्या के महाराज
हाँ भाई किसी का नाम लो लो <laughs> किसी व्यक्तिगत नहीं बोलना चाहिए ना। हाँ तो एक आदमी था, एक आदमी कैसा था वो टाट पहनता था। कैसा पहनता था?
टाट।
टाट जानते हो क्या होता है?
हाँ हाँ जो बोरी होती है।
क्या होता है टाट? हाँ बोरी होती है ना, वो ऐसे कपड़ा भी नहीं पहनता था, वो टाट पहनता था, वो भी घुटने तक पहनता था, एक ही टाट पहनता था। कितना विरक्त है देख लो।
लेकिन ब्राह्मण का शरीर है, फिर भी टाट पहनता था वो, मतलब संन्यास था वो, संन्यासी था।
जी। जी।
लोग उसको चिढ़ाते थे, वैष्णव लोग चिढ़ाते थे, हाँ ये तो भाई वो क्या बोलते शूद्र है, ये क्या है, शूद्र है ये, उसको बहुत चिढ़ाते थे।
जी। शूद्र।
एक उनको सहन नहीं होता था, क्योंकि सीखा नहीं है, सूत्रा नहीं है, कुछ नहीं है, तो उसको शूद्रा बोलते थे वो, उनको सहन नहीं होता था।
जी।
मेरे को सब शूद्रा बोल रहे हैं। तो शरीर में अध्यास है ना, वो पूर्व का संस्कार छूटा नहीं अभी तक।
जी। जी।
संन्यास ग्रहण तो कर दिया, मतलब दीक्षा तो ले लिया, टाट तो पहनता है, लेकिन उनको सहन नहीं होता था, धैर्य नहीं ना है, क्या सहन नहीं है, सहन शक्ति नहीं है।
धैर्य नहीं है।
सहनम सर्व दुखानाम, भगवान बासेकर कहते हैं, कहाँ पर विवेक चढ़, बहुत तुमको सहन करना पड़ेगा, तब तो जा कर के फल प्राप्त होता है। ठीक है, तो क्या कर दिया फिर जो है, पहले तो टाट पहन करके आता था स्वामी जी के पास, पहले क्या पहन कर आता था, टाट पहन करके आता था।
आठ।
हाँ, बहुत लोग चिढ़ाने लगे। तो एक दिन क्या है, जनेऊ बस टांग करके आ गया, जनेऊ पहन करके। बोले स्वामी जी ने कहा, अरे भाई आप तो संन्यासी हो, फिर जो है वो जनेऊ कैसे पहन लिया? बोले क्या करो महाराज, मुझे सहन नहीं होता है। क्यों? मैं ब्राह्मण का शरीर हूँ, मैं संन्यासी हो गया तो कौन सा शरीर है? ब्राह्मण का शरीर, शूद्र का शरीर, उससे क्या मतलब है?
कोई नहीं। कोई मतलब
हाँ, जब तक संन्यास नहीं है, ब्रह्मचर्य अवस्था में है, तब तो कहा जाएगा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र हो जाए। तो सबसे संन्यास ग्रहण कर लिया तो कौन सा शरीर हुआ?
कोई शरीर नहीं।
शरीर का ही अग्नि में हवन कर दिया। क्या यही संन्यास होता है?
अग्नि में
क्या ये जो पांचभौतिक शरीर है, इसी का ही अग्नि में त्याग कर दिया।
अग्नि में आवन
अग्नि मतलब ज्ञान अग्नि में। तो फिर उनका कौन सा शरीर होगा?
कोई शरीर नहीं।
ब्राह्मण का है कि शूद्र का है? चाहे बोलता रहे, मुर्दा हो गया ना वो। संन्यासी मुर्दा होता है, पहले भी मैं कहा, उनका कोई शरीर नहीं है। ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय, शूद्र कुछ नहीं होता है। हाँ, जो नहीं समझते ना वो लोग ऐसे करते हैं। ठीक है, तो उनका क्या शरीर है संन्यासी का?
कोई शरीर नहीं।
ब्राह्मण है कि शूद्र है?
कोई नहीं।
कोई भी नहीं है। और उनको शूद्र चिढ़ा दिए, वो बोल रहा क्या करो महाराज, मैं तो ब्राह्मण का शरीर हूँ। संन्यास लेने के बाद ही बोल रहा है, और मुझे सब शूद्र बोल रहा है, इसलिए मुझे सहन नहीं हो रहा है, इसलिए क्या पहन लिया?
नहीं।
शिखा पहन लिया, है कि नहीं?
नहीं।
फिर उसके बाद को कुछ समय के बाद क्या हो गया, पहले तो एक अकेला आता था ना, और उसके बाद दो आ गए स्वामी जी के पास। दो मतलब,
जनेऊ
अरे नहीं, दो मतलब धर्म पत्नी को लेकर आ गए।
अच्छा।
क्या
धर्म नहीं।
विवाह करके आ गया, लो। हाँ अब बोले, ये क्या हो गया? महाराज वृद्धावस्था में हमारी बड़ी चिंता है। क्या बोल रहा है? भाई, कौन से मैं कौन मेरी सेवा करेगा?
वृद्धावस्था में
कहाँ से कहाँ आ गया, देख लो। जो टाट पहनने वाला संन्यासी है, शिखा सूत्र फेंक करके, कपड़ा पहन करके, फिर बाद में क्या कर दिया?
शादी हुआ।
बताओ, ये धैर्य कहा जाएगा इसको?
नहीं।
बहुत धैर्य चाहिए, तब जा कर के मन परमात्मा में लगेगा, ऐसे नहीं लगता है। ठीक है, चलो। ये बोलते हैं भाई, धृति गृहीतया धैर्ययुक्तया बुद्धिया साधन भूतया सनई, ये बुद्धि ही तो साधन है ना। कौन सी बुद्धि साधन है मालूम है? बुद्धि तो सबके पास है। धैर्य युक्त जो बुद्धि है ना, यही साधन है। यही हो गया आपका साधन। आया पकड़ में?
जी।
हम्म। शनिर्ना सहसा उपरमेद, ये हटिती एक दो दिन में मन को आप संयम नहीं कर सकते, है ना। मना उपरतिम कुरिया, हो गया ना। हम्म, मतलब धीरे धीरे बोल दिया, इसलिए कहना शनै शनै, धीरे धीरे। कियत पर्यंतम मतलब कहाँ तक जो है ये मन को संयमित करेंगे? बोलते हैं देखो, जब तक मन को परमात्मा में नहीं लगाते हो तब तक क्या चाहिए, मन का संयम तो बहुत ज़रूरी है, नहीं तो मन भटका देता है।
चाहिए।
<laughs> ठीक है, इसलिए कहा ना श्लोक में आत्मसस्तम मनः कृत्वा, इसका अर्थ करते हैं मनः आत्मसस्तम, ये आत्मसस्तम मनः का विशेषण है, है कि नहीं?
हम्म।
हाँ, योगी का मन कैसा होता है?
संस्थान
आत्मसस्तम। सब कुछ करते समय भी ऐसा नहीं कि वो केवल ध्यान में बैठा है, सब कुछ करते समय भी उनका मन परमात्मा में लगा रहता है। भागवत आदि में देते ना दृष्टांत, जैसे मैया बात भी करती है सहेली के साथ, हाँ सब कुछ करती है, फिर भी उसका मन कहाँ रहता है?
भगवान
भगवान के बाद नहीं, बालक में रहता है, उनके बच्चे में रहता है। उनकी दृष्टि हमेशा कहाँ रहती है?
बालक बालक
बालक में रहती है, है कि नहीं? और जैसे पनहरी एक घड़ा लेता ना, घड़ा लेती है कि वो मैया, वो आपस में सब बात करते हैं, हंसते भी थी, हंसती भी रहती है, फिर भी घड़ा गिरता है क्या?
जी हाँ। जी। नहीं ध्यान में ही रहता है।
क्यों नहीं गिरता है? ध्यान वही रहता है। <laughs> ये एक दो दिन में होगा क्या? पहले तो कई बार घड़ा गिरे गिरेगा भी। <laughs>
जी।
लेकिन कई बार डांट भी खाएगी अपने माँ से, है तो गिरा दिया, फिर भी बहुत धैर्य रखती है, धीरे धीरे अभ्यास हो जाता है।
अभ्यास।
फिर दौड़ते दौड़ते भी जाएगी, गिरती नहीं है, हाँ, घड़ा नहीं गिरता है, ठीक है। आत्मा सस्ता मना कृत्वा, हाँ, और कुंभ मेला में भी एक होते हैं, एक, एक है व्यक्ति कुंभ मेले में पूरे घड़े, इसमें घड़े रखते हैं और पूरे कुंभ मेले में जाता है। ये कुंभ के घट रखते हैं, लिखा भी रहता है कुछ, देखे हो कभी?
नहीं कुंभ मेला देखा पर वो नहीं देखा।
नहीं, कुंभ मेले में, हाँ, वो ना चारों तरफ वो व्यक्ति घूमता है, पूरा दिन भर घूमता है, दिन भर घड़े, ये सिर पर घड़े को लेकर के, कुंभ घट को लेकर के पूरा घूमता, कभी गिरता नहीं है वो, है ना।
जी।
कितना अभ्यास है, ऐसा होता है।
बहुत
बना आत्मसस्तम मतलब आत्मनि संस्था, संस्था मतलब क्या है? सम्यक स्थिति। क्या है?
सम्यक स्थिति।
सम्यक स्थिति का नाम है संस्था। कैसे मन में, मन में, मन को परमात्मा में लगाओगे? ये देखो यही है, आत्मा एव इदं सर्वं न ततो अन्यत् किंचित अस्ति। ये देखो विचार करना पड़ा, जो कुछ भी दिखाई दे रहा है ये आत्मा ही है, आत्मा से अतिरिक्त कुछ भी नहीं है।
कुछ नहीं है।
जैसे किसी की बुद्धि की स्थिति पर्दे में रह जाती है, चित्र को देख रहे हो ना पर्दे में,
जी।
किसी के चित्र दिखने पर भी है तो ये पर्दा है, है कि नहीं? तो उसकी बुद्धि कहाँ टिक गई?
पर्दे में
चित्र दिखने पर भी उसकी बुद्धि चित्र में नहीं है, कहाँ पर है?
पर्दे पर्दे में
पर्दे में। इस प्रकार जो विवेकी जो होता है, कार्य को अथवा नाम रूप को भेदन करके अधिष्ठान में बुद्धि को लगा देता है, है ना। जैसे घट नाम, घट का रूप, ये कोई मिट्टी से भिन्न है क्या?
नहीं
देखते तो घड़ा तो दिखेगा, ऐसे नहीं कि घड़ा नहीं दिखेगा, लेकिन घट का जो नाम रूप है उसको भेदन कर दिया, मतलब ये वास्तविक सत्य नहीं है, मिट्टी ही सत्य है।
नहीं है।
मिट्टी को ही सत्य समझ लिया तो कहाँ पर स्थित हो गया वो? मृत्तिका में रहे, घट दिखने पर भी।
जी।
इसी प्रकार से यहाँ पर ये समझ लो, है ना, सर्वत्र एक सच्चित आनंद स्वरूप है, है ना। जितने भी नाम रूप पदार्थ हो, जैसे देखो पर्दे में चित्र दिखता है ना, कौन सा चित्र में पर्दा नहीं है?
सब चित्रों पर है।
पक्का है ना, है, है ना।
जी। जी।
दो व्यक्ति देख रहे हैं, जैसे फिल्म वगैरह सिनेमा वगैरह देखते हैं, जैसे एक, एक चित्र हो गया कल हीरो और एक चित्र हो गया विलियन,
जी।
है कि नहीं? तो दोनों में से किसमें चाहिए पर्दा नहीं है?
दोनों में।
हाँ, दोनों में ना?
जी।
बता राम और रावण है ना? रावण टीवी देखते हो ना?
जी
राम और रावण, राम और रावण दोनों में से कौन सत्य है?
कोई सत्य नहीं है।
चित्र के बात कह रहा हूँ, परमात्मा की बात नहीं कह रहा हूँ।
जी। चित्र में कोई
नहीं बोलते हमारे राम जी को ऐसे बोल रहे हैं, कोई बोलेगा? <laughs> है कि नहीं? राम और रावण में कौन सत्य हो गया?
कोई सत्य नहीं नहीं है।
कोई भी सत्य दिखता है चित्र, है कि नहीं?
जी।
चाहे राम जी दिखे, चाहे रावण जी दिखे, चाहे सीता जी दिखे, चाहे हनुमान जी दिखे, सर्वत्र कौन है? एक पर्दा ही सत्य है। कौन सत्य है?
एक पर्दा है।
पर्दा ही सत्य है। जिसकी बुद्धि पर्दे में टिक गई तो सारा चित्र का क्या हो गया? भेदान हो गया।
जी।
चित्र पर्दे से भिन्न नहीं है।
नहीं है।
यही यहाँ पर कह रहा है, देखो, ठीक है। आत्मा एवं इदम सर्वम, इदम सर्वम हो गया नाम रूप। वो कौन है? आत्मा ही है। इसको कहते हैं बाधा सामानाधिकरण। क्या कहते हैं?
बाल सामान
चित्र पर्दा ही है, घट मिट्टी है। हो गया कि नहीं हो गया? सारा नाम रूपा जो प्रपंच आत्मा ही है, है कि नहीं? ततो न ततो अन्यत किंचित अस्ति, आत्मा से अतिरिक्त कोई वस्तु नहीं है, दिखने पर भी नहीं है, दिखने पर भी नहीं है। ठीक है, ये कह रहे इत्येवं रूपा यस्य, जिस मन की स्थिति इस प्रकार की है, तद आत्मसस्थम, वो मन हो गया आत्मसस्थ। तथा विधम कृत्वा, मन को इस प्रकार करके किंचित अपि न चिंतये, आत्मा से अतिरिक्त और किसी का चिंतन ना करे। यही ऐसा योगस्य परम अवधि, यही योग की परम अवधि, यहीं तक करना होता है। ठीक है, हाँ, ये समझ कर ये अभ्यास करना पड़ता है। अभ्यास लोग नहीं करते ना, गड़बड़ी उसमें होती है, है ना। जानते तो है लेकिन अभ्यास नहीं करते। ये विवेक चूड़ामणि में आया कि नहीं? जानते तो है कि अमुक रोग है और रोग की निवृत्ति औषधि से होगी, और तुम खाते नहीं हो,
पत्ते का खाना नहीं है।
खाते नहीं हो, जानते तो है लेकिन खाते नहीं हो, रटते हो, पैरासीटामोल पैरासीटामोल बोलते रहो, क्या होगा उससे?
कुछ नहीं नहीं है।
रोग जाएगा? वो रोग ज़्यादा होगा उससे। <laughs> इसी प्रकार से जानने से नहीं होगा, अभ्यास करना पड़ेगा। अभ्यास रूपी औषधि का सेवन करना पड़ेगा।
करना पड़ेगा।
इसलिए नाम रूप जो दिखाई दे रहा है, नाम रूप को जो छोड़ देंगे तो सच्चित आनंद स्वरूप सर्वत्र है, है कि नहीं? ये अभ्यास करना पड़ता है।
एतत् संपादने प्रवृत्तो योगी, इसका संपादन करने में जो प्रवृत्त हुआ है योगी, मतलब मन को परमात्मा में लगाने में जो प्रवृत्त हुआ है योगी, वही योगी है। किसी का नाम रख दिया तो योगी नहीं है, है कि नहीं?
जी।
<laughs> जिसके मन में वास्तविक योग हो रहा है, परमात्मा में लगना मन, ये हो गया योग यहाँ पर, सच में कि नहीं? तो जिसका मन परमात्मा में लगाना वही ना योगी है, कि किसी का नाम रख दिया तो योगी हो जाएगा, योगी नहीं हो सकता है।
जी। नहीं होगा। नहीं होगा।
ठीक है, इसी प्रकार से प्रथमम किम कुर्यात्, सबसे पहले योगी क्या करे? देखो इत्यत आह, दो नंबर श्लोक, यतो यतो निश्चरति
यतो यतो निश्चरति।
मनश्चंचलमस्थिरं
मनश्चञ्चलमस्थिरं
ततस्ततो नियमेत
ततस्ततो नियामेत।
मेत दात्मन्नेव वशं नयेत्, दात्मन्नेव वशं नयेत्।
दात्मन्येव वशं नयेत्।
बस बोलते हैं कि देखो मन जो है ना, है ये बड़ा चंचल है, चंचल है। मन कैसा है?
बड़ा चंचल।
सबसे बड़ा चंचल कोई है? मन से ज़्यादा, मन से बड़ा कोई चंचल एक सेकंड भी स्थिर नहीं रहता है।
नहीं नहीं नहीं।
क्या?
एक सेकंड भी स्थिर नहीं।
हाँ, इसलिए स्थिर करने का अभ्यास करना चाहिए। क्या है?
स्थिर करने का अभ्यास।
हाँ, ऐसा होता है। ठीक है, कोई कोई भोजन चलाते हैं, देखो कभी कोई कोई विद्यार्थी क्या करते हैं, ये, ये, ये जो संगीत वगैरह सीखने वाले होते हैं ना, ये संगीत सीखना भी बहुत बड़ा एक प्रतिबंधक है।
जी।
क्या है? बहुत बड़ा प्रतिबंधक होता है।
बड़ा प्रतिभा। जी।
किस लिए कह रहा हूँ मैं? जैसे तो होते हैं ना, ये तो वेदांत का पाठ चल रहा है, कोई कोई मृदंग बजाने वाले होते हैं ना, ये हाथ ऐसे हिलता रहेगा, ऐसे करके, क्या ऐसे हिलता रहेगा, वेदांत चल रहा है।
जी। जी।
क्या है? वेदांत का पाठ चल रहा है और किसी का हाथ कहाँ पर, ऐसे पर कंधे में ऐसे ऐसे चल रहा है। इसको क्या वेदांत कुछ पकड़ में आएगा क्या?
नहीं होगा।
बोलो। कोई कोई भोजन चलाते हैं, हाँ, लड्डू राम लड्डू राम, अरे थाली होता है ना, ऐसे पतीला होता है ना, तो पतीला में लड्डू चला रहा है, हाँ लड्डू राम ऐसे हिला रहा है, क्या ऐसे कर, लड्डू राम लड्डू राम लड्डू राम, क्या है?
जी। जी। जी।
इससे बुद्धि स्थिर होगी क्या?
नहीं होगा।
सबसे बड़ी समस्या क्या है? कोई गुरु के सन्निधि में कोई रहना नहीं चाहता है। क्या है?
गुरु की सन्निधि में
भाई पढ़ लिया वेदांत, बस पढ़ लिया, सुना दिया दूसरे को, इतने में ही सीमित होते हैं, जीवन में कुछ उतरता ही नहीं है, क्योंकि महापुरुष के सन्निधि में कोई रहना ही नहीं चाहता है, महापुरुष के सन्निधि में रहकर कुछ सीखना ही नहीं चाहता है, कि योग्यता इसलिए नहीं आती है। क्या नहीं आती है?
योग्यता।
योग्यता नहीं आती है। ठीक है, इसलिए मनश्चंचलम अस्थिरम, मन तो बड़ा चंचल है, वो स्थिर होता नहीं है। लेकिन क्यों नहीं होता है? क्योंकि मन को बड़ा रस मिल रहा है ना बाहर से। क्या है?
रस।
मन को यदि बाहर से रस मिल रहा है, बड़ा मज़ा आ रहा है, बोलते ना, समझ लो कि मन क्या हो गया, चंचल हो गया।
चंचल।
उसका मन परमात्मा में नहीं लगेगा। जिसका मन संसार से रस खींच रहा है, है कि नहीं, उसका मन लगेगा परमात्मा में?
नहीं लगेगा।
नहीं लगेगा। समझ में कि नहीं? विचार करना पड़ता है कि मन बाहर क्यों दौड़ रहा है, क्या कारण है, किस कारण से ये मन बाहर दौड़ रहा है। उसको ढूंढेंगे तो पता लगेगा ना। क्या ढूंढेंगे तो पता लगेगा कहाँ पर गलती है, ये गलती अंदर है कि बाहर है, हैं?
ढूंढेंगे तो पता लगे।
ये मन को ठगने वाला जो चोर है ये अंदर है कि बाहर है? क्यों भाई, आपके मन को ठगने वाला जो है ना, अंदर है कि बाहर है? बताओ ऑनलाइन वाले कोई।
अंदर है अंदर।
<laughs> अंदर है ना, बाहर का चोर नहीं है, ठगने वाला बाहर का चोर नहीं, अंदर का व्यक्ति है। ठगने वाला बाहर नहीं है, अंदर है।
नहीं है।
अंदर में जो कामना है ना, क्या है, एक कामना ही जो है मन को बाहर खींच लेता है, है कि नहीं?
कामना।
मन को ठग ले, आपके मन को ठगने वाला है, बाहर बड़ा सुख है, है ना, है कि नहीं? विषय में बड़ा सुख है, ऐसे कौन ठगता है मन को? एक कामना जो है ना, एक कामना ही है कि नहीं? ये सभी पापों का बाप बोलते ना, है ना, देहाती भाषा में सभी पापों का बाप कौन है?
मन।
मन नहीं, कामना।
कामना काम।
<laughs> का, कामना ही सभी पापों का क्या है, जड़ है, है ना। और विवेक से जो कामना होती है, अविवेक पूर्वक जो कामना होते हैं ना, विवेक पूर्वक कामना नहीं। विवेक पूर्वक कामना क्या है? हमको आत्मज्ञान प्राप्त करना है, परमात्मा का भजन करना है, वेदांत का श्रवण करना है, हैं, ये भी अज्ञान से कामना है, लेकिन शास्त्रीय है ये। क्या है ये?
शास्त्रीय।
शास्त्र। ये कल्याण का हेतु है। और शास्त्रीय जो कामना होती है वो बंधन का हेतु है। शास्त्रीय जो कामना होती है वो बंधन का हेतु नहीं है, वो मोक्ष का हेतु होता है। इसलिए अथात ब्रह्म जिज्ञासा, परमात्मा को जानने की जो इच्छा हो रही है, ये भी अज्ञान अवस्था में है कि नहीं? ये भी तो अज्ञान से इच्छा है, फिर भी ये क्या है?
जी।
शास्त्रीय है। क्या है?
शास्त्रीय।
हाँ, इसलिए पुरुषार्थ में रखा है, कामना को भी रखा है। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष।
अर्थ काम मोक्ष।
इसलिए कामना का जो काम है ना, वो कामना कामना, लेकिन शास्त्रीय हो, वो बंधन का हेतु नहीं बनती है, वो मोक्ष का हेतु बन जाती है। ठीक है, चलो। इसलिए यतो यतो जिस जिस निमित्त से ये मन जो है जाता है, कैसा मन? चंचलम अस्थिरम। हो गया। मन का विशेषण क्या हुआ?
चंचल अस्थिर
चंचलम अस्थिरम। ततस्ततो उस निमित्त से, विषय से, ठीक है, नियम्य एतत्, एतत् नियम्य, इस मन को रोके, है कि नहीं, विचार करे कितने जन्म चला गया, है, कितना विषयों का भोग भोग लिया हमने, फिर भी मन कभी शांत हुआ नहीं, इसलिए विषय में वास्तविक सुख नहीं है।
नहीं नहीं
ये सब समझाना पड़ता है ना मन को। ये कह रहे ततस्ततो एतत् नियम्य, इस मन को नियमन करके मन जब बाहर से हट जाएगा ना, तो मन कहाँ जाएगा?
आत्मा।
गारंटी है? हम्म? मन यदि बाहर से हट जाएगा तो मन परमात्मा के भजन में लगेगा, गारंटी है?
लगेगा फिर तो
बताइए कोई ऑनलाइन वाले बताओ। मन
कहीं तो लगना है उसको तो वहाँ नहीं बाहर लगा तो भगवान में लगाएँगे और
तो भी जा सकता है।
मन बाहर से हट गया बोल रहा हूँ मैं, मन बाहर से हट गया, संसार से मन
तो लगेगा
स्वामी जी निद्रा में चला जाएगा।
हट गया। हाँ, ये ठीक कह रही है, निद्रा में मन जा सकता है। कहाँ जा सकता है?
निद्रा में है शांति।
निद्रा में जा। इसलिए मैं आपके मुख से सुनना चाहता था। मन निद्रा में चला जाता है ना, क्योंकि निद्रा में बड़ा सुख मिलता है,
हाँ शांति हो जाती है सो जाती
इसलिए मन उधर चला जाता है। जैसे पंच अभी वर्तमान घटाओ ना, पञ्चदशी बढ़िया सुंदर चल रही है, और किसी की आपके लिए तो अच्छी है मान लीजिए, और किसी के लिए अच्छी नहीं है तो मन कहाँ जाएगा?
है। निद्रा निद्रा में।
निद्रा में आएगा, क्योंकि बड़ा सुख मिलता है निद्रा में। <laughs> मन बाहर से हटने में भी निद्रा में जा सकता है। इसलिए क्या करो, इसलिए शास्त्र क्या बोलते हैं, मुमुक्षुत्वम, मुमुक्षा को खूब बढ़ाओ। क्या बता दिया?
मोक्ष होगा
हाँ, मुमुक्षा यदि तीव्र हो जाए ना, तब तो मन निद्रा में नहीं जाएगा। थोड़ी सी मुमुक्षा होने से काम नहीं चलेगा, ज़्यादा मुमुक्षा, तीव्र मुमुक्षा होना चाहिए। मुमुक्षत्व तो तीव्र हो जाए तो मन निद्रा में नहीं जा सकता है।
जी।
इसलिए भगवान भाष्यकार ने एक गुह्य बात बोली, कहाँ पर विवेक चूड़ामणि है ना, क्या कहा? तो वहाँ पर कहा ना, ये हम्म, बताता हूँ। वैराग्यत्वम वैराग्यत्वम मुमुक्षित्वम तीव्रम यस्य तो विद्यते तस्मिन्नेव फलवन्तस्य तस्मिन्नेव अर्थवन्तस्य फलवन्तः समाधयः। ये विवेक चूड़ामणि एक श्लोक है, उसको बहुत ध्यान से समझ करके जीवन में उतारना चाहिए। जीवन में उतरना चाहिए, केवल सुनने से सुनाने से नहीं होगा। भगवान भाष्यकार क्या बोलते हैं? वैराग्यम वैराग्यत्वम मुमुक्षुत्वम। चार साधन चतुष्ट हो गया ना, विवेक, वैराग्य, समाधि, षड संपत्ति और क्या है मुमुक्षुत्व।
जी। मोक्ष।
उसमें दो तीव्र होना चाहिए। ज़्यादा महत्व कौन है?
मोक्ष
दो, वैराग्य और ये तीव्र होना चाहिए।
मोक्ष।
थोड़ा सा काम से नहीं चलेगा, थोड़ा होगा तो वो संन्यासी की तरह हो जाएगा, फिर कपड़ा उतार करके फिर जो है विवाह कर लेगा।
हाँ जी।
इसलिए क्या चाहिए? तीव्र वैराग्य और क्या है, तीव्र मुमुक्षुत्व यदि हो जाए तब आपका सारा सार्थक होगा, नहीं तो सब व्यर्थ हो जाएगा।
तीव्र तीव्र मोक्ष। जी।
ऐसा समझ में ना?
जी।
इसलिए यहाँ पर कह रहे मुमुक्षुत्व ये तीव्र हो जाए उसका मन निद्रा में जाएगा क्या? नहीं जाएगा, परमात्मा लग जाएगा।
नहीं
इसे आगे देखो, आत्मनेव वशम नहीं, ये देखो आत्मा में ही उनका बलपूर्वक लग जाएगा, बलपूर्वक लगा देगा वो। कहाँ लगा देगा वो?
आत्मा।
परमात्मा में लगा देगा, निद्रा में नहीं जाएगा वो। आया समझ में ना? ये होता है नारायण। थोड़ी सी टीका है, इसका विचार हम कल करेंगे। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं।